हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? present tense, past tense और आज हम लोग पढ़ेंगे future tense. Future tense जब आप लोग पढ़ने का स्टार्ट कर रहे हो तो आपको स्टार्टिंग में बात याद आ रही होगी कि सर आपने तो बताया था कि टेंस में सिर्फ प्रेजेंट और पास्ट होता है, कुछ फ्यूचर नहीं होता है, तो यहाँ पे आप future tense क्यों पढ़ा रहे हैं? अगर स्टेटमेंट में भी अगर आपको डाउट है तो आप पहला लेक्चर देखो time and tense का, वहाँ पे मैंने बताया हुआ है कि टाइम आपका यूनिवर्सल ट्रूथ है, उसमें present past फ्यूचर तीनों होता है, बट टेंस में सिर्फ प्रेजेंट और पास्ट होता है। तो यहाँ पे मैं future tense क्यों पढ़ा रहा हूँ? तो ये भी मैंने आपको बताया था कि फ्यूचर टाइम में टेंस की पढ़ाई कर रहे हो, इसका ये मतलब है, जब future tense में बोल रहा हूँ तो इसका ये मतलब है फ्यूचर टाइम में हम टेंस की पढ़ाई करेंगे। तो future tense क्या होता है आपको ये पता होना चाहिए। It is used to express any statement which occurs in future. जैसे वह कल सासाराम नहीं जाएँगे, तो यहाँ पे फ्यूचर की बात हो रही है कि भविष्य में वो नहीं जाएँगे, तो जब भी ऐसा सिचुएशन होगा तो हम future tense का यूज करेंगे। तो क्या होगा, he will not go to Sasaram tomorrow. अब future tense में हम पहले सिंपल जो future tense है उसकी पढ़ाई करेंगे। सिंपल में क्या होता है कि आपको जो बी का यूज करना पड़ता है, एक वर्ब होता है बी, वहां पे बी आपका मेन वर्ब की तरह यूज होगा। जैसे इस सेंटेंस में देखो, उस समय तक मैं वहां पहुंच जाऊंगा, so by that time I will be there, तो वहां पे होऊँगा, ठीक है, होऊँगा या पहुंच जाऊंगा, एक ही सेंस दे रहा है। तो यहां पे आपका क्या हो जाएगा, by that time I will be there, मैं उस वक्त तक वहां होऊँगा। तो ऐसा जब सेंस देना होगा तो आप बी का मेन वर्ब की तरह यूज करोगे। और ये सिंपल future tense है, एक future indefinite बताऊंगा थोड़ी देर में, वहां पे आपको एक्शन दिखाना पड़ेगा, कुछ एक्शन वर्ड यूज करना पड़ेगा, लेकिन यहां पे आपको सिर्फ बी का यूज करना है एज अ मेन वर्ब। आने वाले दिनों में मैं एक राष्ट्रीय हस्ती होऊँगा या बनूंगा, तो इसका क्या होगा sense, in coming days I shall be a national figure. Will और शैल का यूज अक्सर ये बताया जाता है कि आई और वी के साथ आपको शैल यूज करना है, लेकिन आजकल का जो सिचुएशन चल रहा है इसमें ज़रूरी नहीं है। आप विल भी यूज़ कर सकते हो, शैल भी यूज़ कर सकते हो आई और वी के साथ, किसी भी पर्सन के साथ आप विल यूज़ कर सकते हो, चाहे वो फर्स्ट पर्सन हो, सेकंड पर्सन हो या थर्ड पर्सन हो, ठीक है। बाकी स्पेशल केस में मैंने आपको शैल का यूज़ मॉडल में बताया हुआ है, तो मॉडल वर्ब आप देख लेना, ठीक है। तो आओ अब यहाँ पे हम लोग पढ़ते हैं आगे की तरफ future indefinite tense, जिसमें आप लोग अक्सर पढ़ते हो कि विल के साथ हम लोग वर्ब का यूज करेंगे। वर्ब का यूज तो इसमें भी हो रहा है, लेकिन इसमें देखो आप बी का सेंस दिया जा रहा है, ठीक है। बी को अक्सर आप लोगों ने will be passive में आप लोगों ने यूज किया होगा। Cricket match will be played on fifteenth of February, ऐसे कुछ सेंस दिया जाएगा। तो वहां पे देखो will be helping verb की तरह यूज हो रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको बी मेन वर्ब की तरह यूज करना होगा जब एक सिंपल तरीके से आपको future tense का सेंस देना होगा। तो यहाँ पे इनडेफिनिट में क्या करोगे, विल का यूज आपका हेल्पिंग वर्ब की तरह होगा और एक मेन वर्ब का हम लोग यूज करेंगे वहां पे, जो कि एक एक्शन शो करेगा। जैसे वो पटना जाएगा, जाने का सेंस हो रहा है, एक्शन होगा, तो he will go to Patna. मैं उसको नहीं जाने दूंगा, क्या यूज करोगे, I will not let him go. अब आ जाओ रूल सीख लो। अब ये तो आपको पता चल गया होगा कि future tense क्या होता है और किस तरीके से हम इसको यूज करेंगे। और future indefinite का आपको एग्जांपल दिया कि इस तरीके से आपको सेंस बनाना होता है। बी को as a main verb use करोगे, ये भी अब आपको पता चल चुका होगा। डाउट आता है आप मेरे से पूछ सकते हो। रूल वन क्या बोलता है पॉजिटिव सेंटेंस के लिए कि आपको सब्जेक्ट यूज करना है, उसके बाद विल या शैल और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। उसके घर प्रधानमंत्री आएंगे, the prime minister will come to his home.
नेगेटिव सेंटेंस यही होगा, तो आप किस तरीके से यूज करोगे, सब्जेक्ट होगा, उसके बाद विल या शैल, मतलब सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग या विल शैल लगाओगे, अदरवाइज आप विल भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद नॉट, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। जैसे वे लोग मेरे पाठशाला नहीं आएंगे, क्या बोलोगे, they will not come to my school. अब आ जाते हैं इंटरोगेटिव सेंटेंस पे। इंटरोगेटिव सेंटेंस कब, जब आप हाँ या ना में आंसर दोगे किस क्वेश्चन का, तो विल या शैल यूज करोगे, सब्जेक्ट, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। जैसे कि क्या तुम मेरे से शादी करोगे, तो क्या बोलोगे, विल यू मैरी मी। जब नेगेटिव होगा तो विल या शैल यूज करोगे, फिर सब्जेक्ट और फिर आप नॉट का यूज करोगे और फिर ऑब्जेक्ट। जैसे क्या तुम वो नहीं करोगे जो मैं कह रहा हूं, तो क्या हो जाएगा, will you not go to do what I am saying. या फिर इसका एक अच्छा सेंस बनेगा, are you not going to do what I am saying. तो दोनों आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे हम future tense पढ़ रहे हैं, इसलिए फ्यूचर का यहाँ पे स्ट्रक्चर यूज किया गया है। नेक्स्ट देखो रूल नंबर फोर, इंटरोगेटिव में जब आप एक्सप्लेन करोगे किसी चीज को, जैसे यहाँ पे देखो आप एक्सप्लेन ही कर रहे हो ना, how will he do this work, वह कैसे इस काम को करेगा, तो ये सेंस दे रहे हैं। तो क्वेश्चन वर्ड होगा, फिर विल शैल प्लस सब्जेक्ट और उसके बाद फिर आपका क्या यूज हो जाएगा, वर्ब का फॉर्म यूज होगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये ध्यान रखना, और ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे वर्ब की जगह पे डू कर दिया गया है, यहाँ पे आप वर्ब कर लेना स्ट्रक्चर में, क्योंकि वर्ब तो कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे डू है और कहीं पे कुछ और हो सकता है, तो यहाँ पे इसको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म कर लेना। नेक्स्ट देखो, अगर नेगेटिव होगा वही तो क्वेश्चन वर्ड होगा, विल शैल का यूज करोगे, फिर सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। जैसे क्यों वह मेरे घर नहीं आएगा, why will he not come to my home, इस तरीके से आप इसका यूज करोगे। तो ये आपका था future tense. और कौन सा future tense, future indefinite tense या future simple future tense. Simple future tense ऐसे कुछ नॉर्मली होता नहीं है, फ्यूचर इंडेफिनिट ही होता है। आपको सिंपल फ्यूचर में मैं एक अलग से लेकर आऊँ कि आप बी का यूज करना अक्सर छोड़ देते हो, तो वहाँ पे बी का यूज है एक्चुअल में, ठीक है। तो आप इन सबको प्रैक्टिस करना, कहीं भी फ्यूचर वाला होता है सेंस तो आपको स्ट्रक्चर ये फॉलो करना है। कल हम लोग फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस करेंगे, ठीक है। प्रैक्टिस करते रहो, रिवाइज करते रहो, कहीं पे भी हिंदी में आपके दिमाग में आता है उसको ट्रांसलेट करने की कोशिश करो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय, टेक केयर।